अस्सलाम वालेकुम। जिस lecture में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ और आज की आज की इस मीटिंग के अंदर भी, और आज जो हम चीज़ देखने वाले हैं वो है एक्सेल पे एक प्रॉपर प्रोजेक्ट कैसे बनाया जाता है और बेसिक स्टैटिस्टिक्स हम किस तरीके से लगाते हैं और कौन कौन से टूल्स हैं जो एक्सेल के अंदर बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। जिन लोगों ने मेरे पिछले लेक्चर्स देखे हैं, कुछ चीज़ें मैं इसमें दोबारा से आपको समझाने वाला हूँ which are crucial, तो प्लीज़ इस lecture को बड़ी गौर से सुनिएगा। स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ and then will I will be start working on the lecture. आपके सामने ये स्क्रीन नज़र आ रही होगी hopefully, and now we can talk about this. Okay जी, सबसे पहली चीज़ ये है कि आज हम जिस काम पे जो जिस चीज़ पे काम करने वाले हैं वो है related to Excel of course, और एक्सेल के अंदर कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट है जो आज हम देखेंगे। ये मेरे पास एक एक्सेल की मैं शीट ओपन करता हूँ which is really a new sheet. आपका टास्क था कि आपने formula tutorial, pivot table tutorial and welcome to Excel, इन तीनों को इकट्ठे देखना था। और इसके अलावा कुछ टेम्पलेट्स भी मौजूद होते हैं एक्सेल के अंदर, जैसे कि ये है पर्सनली मंथली बजट कैसे बनाना है, प्रीमियम वीकली कोर शेड्यूल कैसे बनाना है, या आप एनी ईयर कस्टमर कैलेंडर कैसे बनाते हैं। कैलेंडर के अलावा you can do simple invoice, weekly schedule planner या schedule planner, loan amortization schedule, and there are many other citation kind of templates which you can use, जिसमें फैमिली बजट प्लानर है, inventory list and there are many other things. तो आप इनको खुद से एक्सप्लोर कीजिएगा, जिनको हम बोलते हैं टेम्पलेट्स, और ये टेम्पलेट्स ऑलरेडी मौजूद होते हैं। अगर आप यहाँ पे कोई भी सर्च करें ऑनलाइन टेम्पलेट तो आप वो भी बना सकते हैं। से फॉर एग्जांपल मैं चार्ट्स का टेम्पलेट सर्च करता हूँ एंड you will see कि गोइंग बियॉन्ड पाई चार्ट, ये हमारे पास ट्यूटोरियल भी है इसका। फिर बाद में आपके पास मल्टीपल किस्म के टेम्पलेट्स मौजूद हैं जहाँ पे आप जाके सारे किस्म के चार्ट बना सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप चाहते हैं कि मल्टी माइलस्टोन इन्फोग्राफिक टाइमलाइन आपने बनानी है कि आप किस तरीके से काम करें, तो आप इसको ओपन कर लेंगे। सोशल मीडिया की एंगेजमेंट का चार्ट बनाना है तो आप यहाँ से, and there are many other charts available जो टेम्पलेट्स के तौर पे मौजूद हैं। सो ऑफिस 365 का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आपके पास एक डिफरेंट किस्म के टेम्पलेट्स ऑलरेडी मौजूद होते हैं which you can use for your projects. ठीक है, तो ये जो प्रोजेक्ट्स हैं आप यहाँ से भी देख सकते हैं जो चार्ट्स हैं। इसके अलावा अगर मैं बैक जाता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे चार्ट्स के अलावा कैलेंडर है, बजट है, लिस्ट है, प्लानर एंड ट्रैकर्स है, पर्सनल है, बिजनेस है। प्लानर एंड ट्रैकर पे अगर हम जाएं तो यहाँ से यहाँ से आप देख सकते हैं कि सेल इनवॉइस ट्रैकर है, ऑनलाइन सेल्स ट्रैकर है, लोन एमोर्टाइजेशन स्केड्यूल है, गैंट प्रोजेक्ट प्लानर है। इसके बारे में लास्ट टाइम हमसे क्वेश्चन पूछा गया था कि गैंट चार्ट हम कैसे बनाएंगे, किस तरीके से बनाएंगे। सो यूजुअली आपको बहुत ज़्यादा काम खुद नहीं करना पड़ता, आप बने बनाए टेम्पलेट्स के ऊपर भी काम कर सकते हैं, जैसा कि यहाँ पे ये टेम्पलेट आ रहा है। और अगर आप गौर करें तो टेम्पलेट जैसे ही आप स्टार्ट करते हैं तो वहाँ पे डिफरेंट किस्म की आपके पास चीज़ें आ जाती हैं और आपको बताया गया होता है कि कौन सी चीज़ क्या शो कर रही है। तो गैंट चार्ट क्या होता है, बेसिकली आपको जितने भी महीने का कोई प्रोजेक्ट है आप उसको मल्टीपल प्रोग्रेस रिपोर्ट के थ्रू देख सकते हैं। So this can help you. ये है आपका गैंट चार्ट जो आप देख सकते हैं टेम्पलेट्स के अंदर।
इसके बाद आपके पास टेम्पलेट्स के अंदर और भी बहुत कुछ है। फॉर एग्जांपल मैं बिजनेस ओनर हूँ अगर, तो मैं अपने बिजनेस की मंथली बजट रिपोर्ट बना सकता हूँ, इनवॉइस जनरेट कर सकता हूँ, क्योंकि अक्सर औकात लोगों को ये नहीं पता होता कि जो स्मॉल बिजनेस वाले हैं ऑनलाइन कोई अर्निंग कर रहे हैं या ऑनलाइन किसी चीज़ को इनवॉइस के थ्रू उन्होंने भेजना है, they can also use these kind of templates, weekly time sheets वगैरह, and there are many other things. तो यूजुअली मेरा जो फेवरेट है वो ये वीकली टाइम शीट होती है, अगर आप इस पर गौर करें। So here you can say कि आप अपने जो वीकली टाइम है उसकी बेस पे यहाँ पे ऐड कर सकते हैं कि आपने कौन सा टाइम किस एक चीज़ को देना है, यानी कि एक्सेल सीखना है, पाइथन सीखना है या whatever you are learning. So these kind of templates are helpful. अब जो अगली चीज़ है इस lecture के अंदर वो ये है कि टेम्पलेट्स के अलावा अगर आप ब्लैंक शीट कोई भी ओपन करें, you can do a lot of things. और सबसे बड़ी एक जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर आप फाइल पे जाएं, फाइल पे जाने के बाद अगर आप यहाँ पे ऑप्शंस पे जाते हैं, मैं ऑप्शंस पे जाता हूँ और यहाँ पे अगर आप नीचे जाते हैं एडिन्स पे, तो एडिन्स पे जाने के बाद आपके सामने यहाँ पे एक्सेल की एडिन्स मौजूद है, ठीक है। एक्सेल की एडिन्स के अलावा आपके पास कॉम एडिन्स मौजूद है, एक्शंस एडिन्स मौजूद हैं, एक्सएमएल एक्सपेंशन पैक है एंड डिसेबल आइटम्स भी है। तो मैं अगर इसको जूम इन करूँ तो ये आपके पास कुछ एडिन्स मौजूद है, ठीक है। अब अगर आप डैक्स, जिसे हम डेटा एक्सप्रेशन एनालिसिस बोल, data analysis expressions बोलते हैं, उसको जब हम यूज़ करेंगे we will use Power Pivot inside Excel. लेकिन उससे पहले एक्सेल एड इन को समझना ज़रूरी है। एक्सेल एड इन के अंदर कौन कौन सी एड इन्स है मैं अभी आपको दिखाता हूँ। गो पे आपने जाना है और यहाँ पे आपके पास ये एनालिसिस टूल पैक आ जाएगा, ये वाला आपके सामने एनालिसिस टूल पैक वीबीए के साथ आ जाएगा, आप इसको भी कर सकते हैं। यूरो करेंसी टूल है, सॉल्वर एड इन्स हैं, there are many other add ins. तो analysis tool pack and analysis tool pack VBA को अगर आप सेलेक्ट कर लेंगे, इसको ओके करेंगे, and now you have analysis tool pack inside your data. और अगर आप डेटा में जाएंगे तो ये डेटा एनालिसिस आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। Tool for financial and statistical analysis, ये एड इन फ्री में ऑफिस 365 के अंदर मौजूद है, ठीक है। तो एड इन्स अगर आप एक्टिवेट करना चाहें so this is the way. मैं अगेन बताता हूँ, file, options, add ins, Excel add ins, and here you have analysis tool pack, ठीक है। यहां से आप इसको एक्टिव कर लेंगे। Let's see अगर मैं इन्हें डीएक्टिवेट करता हूं तो क्या होता है, वहां से वो गायब हो गया, ठीक है। तो अगर आपके पास ये नहीं शो हो रहा, you have to activate that. Again वही चीज़ दो से तीन दफ़ा मैं इस वजह से कर रहा हूँ ताकि आपको समझ आ जाए। यहाँ से मैं इसको एनालिसिस टूल पैक को ऑन कर लेता हूँ and it will be there, ठीक है। पहली चीज़ तो ये होगी। अब जब हम डैक्स को करेंगे तो हम यहीं से वापस जाएंगे एडिन्स पे, यहाँ से कॉम एडिन्स पे गो करेंगे एंड यहाँ पे you will see Microsoft Power Pivot for Excel, ये है जो डैक्स क्यूरीज को हैंडल करेगा। पावर मैप फॉर एक्सेल ये मैप्स बनाएगा and data streamer for Excel ये भी आपकी हेल्प आउट कर सकता है। सो मैं इन दोनों को बल्कि तीनों को ही ओके कर लेता हूँ फॉर नाउ। जैसे मैंने इन्हें ओके किया, this will actually come up in my डेटा स्ट्रीमर पैक यहाँ पे आ गया, पावर पिवट यहाँ पे आ गया। तो आपकी हेल्प बटन के बाद ये दोनों चीज़ें आ गई। पावर पिवट आपका फॉर्मूला लिख के आपके फंक्शंस जो है यहाँ पे बताता है, ठीक है। न्यू मेजर मैनेज कैसे करना है, केपीआईज क्या होती हैं, मॉडल क्या होता है, डिटेक्ट क्या होता है, बाकी चीज़ें। और पावर पिवट जो है बेसिकली आपका फॉर्मूले को, जो आप फॉर्मूले लिख के डेटा का एनालिसिस कर रहे हैं, वो उसको थोड़ा सा एडवांस लेवल पे ले जाता है, थोड़ा सा और एडवांस लेवल पे। और पावर पिवट जो है वो बेसिकली डैक्स के लिए यूज होगा, जो मैंने पिछले लेक्चर्स के अंदर भी आपको बताया था। अगर डैक्स देखा जाए क्या है, तो ये बेसिकली डैक्स <clears throat> एक्सेल अगर आप लिखें तो ये बेसिकली डेटा एनालिसिस एक्सप्रेशन है, जिसको हम डैक्स लैंग्वेज बोलते हैं। ये कोडिंग लैंग्वेज नहीं है, but this is advancement on in formula. जो फार्मूले आप लिखते हैं उसकी एडवांसमेंट है, ठीक है, उससे भी थोड़ा सा एडवांस लेवल पे है। तो एक्सेल के अंदर यूज़ करने के लिए आपको पावर पिवट का यूज़ करना पड़ता है। तो अभी के लिए तो मैं पावर पिवट को ऑफ करूंगा ताकि आपको समझ आए कि जब हम यूज़ करेंगे डैक्स एक्सप्रेशंस को, then we will turn this on. तो अगेन वही प्रोसीजर है, कॉम पे जाके मैं यहाँ से इन तीनों को ऑफ कर देता हूँ ताकि मेरे एक्सेल में ज़्यादा रश ना पड़े और यहाँ से ये चीज़ें गायब हो जाएं। We at this moment we only need data analysis pack. यहाँ तक आपको समझ आ गई? अगर समझ आ गई please write down in the chat कि आप ये चीज़ें देख रहे हैं और आपको डेटा एनालिसिस पैक जो है यहाँ पे आ गया। अच्छा, ये वो चीज़ है जो एक्सेल में बहुत कम लोग जानते हैं। बेसिक एक्सेल सभी जानते होंगे, लेकिन ये ऐसी चीज़ें डैक्स हो गया, इस तरह के बाकी आउटलाइंस वगैरह, ये बहुत कम लोगों को पता होता है। तो प्लीज़ ये फ्री में टूल है आपके पास ऑफिस 365 के अंदर, that's why we need this one. Okay, अब ये तो मैंने कर लिया कि मेरे पास ये डैक्स का टूल आ गया। अब अक्सर औकात हम परेशान होते हैं कि डेटा कहाँ से लें जिसको एनालाइज करना है, डेटा कहाँ से लें। तो डेटा लेने के लिए जैसे मैंने स्टार्ट में आपको बताया था कि गूगल डेटा सर्च एक है, गूगल डेटा सर्च एक ये वेबसाइट है जिसके ऊपर जाके आप डेटा को सर्च कर सकते हैं। सिर्फ फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे अगर लिखता हूँ car sales in EU, Europe के अंदर कार सेल्स कितनी हो रही है, फ्री पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद ये मेरे पास यूरोपीय यूनियन का ट्रेडिंग का डेटा आ गया और ये C S V Excel JSON file के अंदर ये मौजूद है। तो मैं यहाँ पे जाके डेटा कलेक्ट कर सकता हूँ, ठीक है। और ये फॉर्मेट्स अवेलेबल है मेरे पास, passengers car sales in the European Union, total vehicle sale by country in Europe. मैं यहाँ पे जाता हूँ, जाने के बाद यहाँ पे एक्सपोर्ट पे क्लिक करता हूँ, डाउनलोड डेटा पे कर सकता हूँ। एक्सेल एडिन भी इसकी मौजूद है। अगर आप ट्रेडिंग इकोनॉमिक्स पे जाएंगे तो यहाँ पे आप एडिन को डाउनलोड करके इसे डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं और ये ट्वेंटी मिलियन इकोनॉमिक इंडिकेटर्स को 200 कंट्रीज़ का आपको दिखा देगी। अगर मैं इस पर क्लिक करूँ, ये एडिन मेरे पास आ गई। I can also use this add-in, लेकिन हो सकता है ये पैसे मांगना स्टार्ट कर दे। I will try this, open this.
तो मेरे पास ये वाली एडिन जो है वो इस वक्त नहीं चल रही, जस्ट बिकॉज कि मेरे पास जो एडिन्स है वो अननोन पब्लिशर के थ्रू आई है, यानी कि ये सेफ नहीं है मेरे सिस्टम के लिए। सो, मुझे तो सिर्फ डेटा चाहिए ना, तो मैं एक्सपोर्ट पे जाके डाउनलोड डेटा पे क्लिक करूंगा एंड देन यहाँ पे आप देख रहे हैं कि प्राइसिंग ये मांग रहे हैं। सो यूजुअली क्या होता है कि जब भी आप किसी चीज़ का डेटा डाउनलोड करना चाहते हैं, या तो वो प्राइसिंग पे चले जाते हैं, आपसे पैसे मांगने लग जाते हैं, या वो आपको कहते हैं कि डेटा को डाउनलोड करना है, so you can have, you have to pay. इसका मतलब इनकी एडिन भी फ्री में नहीं थी, ठीक है। सो अब, अब दूसरा तरीकाकार क्या है कि मैं किसी और डेटा सेट पे क्लिक करूंगा। से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ से ट्रेडिंग इकोनॉमिक्स वाला ही है, मैंने फ्री पे क्लिक भी किया है, but still it's not giving me the free data. I will go down और ईयू पैसेंजर मार्केट पे जाता हूँ, इंडेक्स बॉक्स पे जाता हूँ, ये भी पैसे मांग रहे हैं। So I have to find the free data, let's see. हालांकि मैंने फ्री पे क्लिक किया है, ये फ्री होगा क्योंकि यूरोपा डॉट ई यू ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे है यूरोप की। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ, यहाँ पे जाने के बाद डेटा सेट पे आ जाता हूँ, quality similar etcetera etcetera. Let's go down. Language ये सिर्फ डच के अंदर मौजूद है या इंग्लिश के अंदर, we will see that. Distribution ये आपके पास लिंक टू द डेटा है, यहाँ पे डाउनलोड आ गया। तो यहाँ से एक्सेस यूआरएल पे भी मैं जा सकता हूँ या मैं डाउनलोड और भी कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ से ये जेसन फाइल है, ये एटम फीड फाइल है, लेट मी सी कि इनकी एक्सेल की फाइल मौजूद है कि नहीं। मैं यहाँ पे जाके एक्सेस यूआरएल करता हूँ, let's see. So I am just trying to find out some data set, let's see. Of course ये डच यानी कि जर्मन के अंदर डेटा है, सो आई एम नॉट सेइंग कि आप जर्मन का डेटा जो है वो डाउनलोड करें, but still giving you an idea. यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये सी एस वी मेरे पास टेबल है, मैं इसको राइट क्लिक करके ट्रांसलेट करता हूँ और C S V in table format, C S V with statistical symbol, C S V without statistical symbol, more option via data portal, इस पर क्लिक करता हूँ। अगर आप चेक करें तो यहाँ पे मेरे पास ओपन डेटा की वेबसाइट आ गई है, but here I can click and go to table format and here we have the data. अब मैं क्या करूँगा, डेटा जो मेरे पास आ गया है मैं इसको सेव करूँगा कहीं पे, और मैं ऑफ कोर्स अपना पर्सनल में जाके यहाँ पे अब मैं वन ड्राइव के अंदर सारी चीज़ें सेव कर सकता हूँ जो मेरे पास है। Otherwise you can also go to the documents, और डॉक्यूमेंट्स के अंदर जो मैंने स्टार्ट में, अ, जो है वो फोल्डर बनाया था, या आप नया फोल्डर यहाँ पे खुद से जनरेट कर सकते हैं और वहाँ पे भी काम कर सकते हैं। सो आइदर आप डाउनलोड डॉक्यूमेंट या कहीं पे भी जा सकते हैं। तो मैं अपनी वन ड्राइव के अंदर इसका फोल्डर बनाता हूँ जीरो वन, इसको मैं बोलता हूँ डेटा एनालिस्ट बूट कैंप, ठीक है। इसके अंदर चले गए, डेटा मैं यहाँ पे ले जाता हूँ, डेटा सेट्स फॉर प्रैक्टिस, और यहाँ पे मैं उस डेटा को पेस्ट कर लेता हूँ डाउनलोड वाले फोल्डर से, कॉपी एंड पेस्ट। ये मेरे पास डेटा आ गया, ठीक है। क्योंकि ये डेटा जो है सी एस वी फॉर्मेट के अंदर है। सी एस वी क्या होती है आपको भी पता है कि कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज होती हैं। वो क्या होता है, अगर मैं इसको एक्सेल में ओपन करूंगा it will look like this. और अगर आप गौर करें तो यहाँ पे जो हमारे पास हर एक कॉलम है वो कॉमा सेपरेटेड वैल्यू या सेमी कॉलन सेपरेटेड वैल्यू। तो एक तरीकाकार ये होता है कि आप इसको सी एस वी को एक्सेल के अंदर ओपन करें या इसको सेव कर लें एक्सेल की शीट में। सो मैं इसको यहाँ से एक्सेल वर्कबुक में सेव करता हूँ पहले, ताकि मेरे पास ये एक्सेल की शीट में रहे और जो डेटा मेरे पास है वो कुछ इस तरीके से आ जाए, ठीक है। अब आप देख रहे होंगे कि ये डेटा जो है ये इतना स्कैटर्ड है कि यहाँ पे सेमी कॉलन सेपरेटेड फाइल है। अगर आप गौर करें तो ये फाइल सेमी कॉलन सेपरेटेड है, ये सेमी कॉलन्स लगे हुए हैं और फाइल सेपरेटेड हुई है सेमी कॉलन के थ्रू, ठीक है। फिर आपके पास वैल्यूज आ रही हैं, फिर आपका डेटा सेट इस तरीके से आ रहा है। तो अक्सर औकात आपके पास डेटा ऐसा भी आता है, आप इस डेटा को सेपरेट भी कर सकते हैं या आप कोई और डेटा भी डाउनलोड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं इस पर क्लिक करता हूँ, डेटा पे जाता हूँ, डेटा पे जाने के बाद टेक्स्ट टू कॉलम्स करता हूँ और यहाँ से डिलिमिटेड फंक्शन को यूज़ करके, डिलिमिटेड क्या होता है कि किस एक चीज़ के थ्रू आपने सेपरेट करना है, मैं सेमी कॉलन के थ्रू करता हूँ और आप देखें डेटा खुद ब खुद सेपरेट हो गया नीचे, यहाँ पे सारे कॉलम सेपरेट हो गए सेमी कॉलन के थ्रू, ठीक है। जहां जहां पे सेमी कॉलन आ रहा था वो ऑटोमेटिकली पूरे का पूरा सेव हो गया, ठीक है। सो हमने क्या किया, टैब या सेमी कॉलन जहां पे आ रहा है वहां से डेटा हमने सेपरेट कर दिया। मैं इसको फिनिश करता हूँ। नाउ यू विल सी कि जो हमारा डेटा है that will be in columns like this, ठीक हो गया। So this is how you can save your data. और ये जो ऊपर वाली लाइंस है मैंने ख़त्म कर देता हूँ जस्ट फॉर द सेक कि मेरे पास सिर्फ डेटा होना चाहिए, समथिंग लाइक दिस, राइट। अब ये मेरे पास डेटा आ गया। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे पास पीरियड्स हैं, यानी कि कहाँ से डेटा कितनी देर तक है, फिर आपके पास नंबर्स आ रहे हैं और फिर आपके पास डेटा की डिटेल्स आ रही हैं। Of course this is in German, so I am just giving you an idea कि आप डेटा को सेपरेट कैसे कर सकते हैं, ठीक है, सेमी कॉलन की बेस पे। अब मुझे ये लगता है कि डेटा सेट बहुत छोटा है, मैं इस वजह से यहाँ पे जाता हूँ, इसको बंद करता हूँ। डेटा स्प्लिट का आपको बता दिया मैंने कैसे स्प्लिट करना है, अभी सिर्फ मैं इसको डिलीट करता हूँ फॉर नाउ। दूसरा तरीका डेटा सेट को फाइंड आउट करने का ये है कि आप जाएं पावर बीआई पे, पावर बीआई प्रैक्टिस, या आप यहाँ पे लिखें Superstore data for practice, for practice.
तो अगर आप सैंपल स्टोर पे जाएंगे तो टैबल्यू कम्युनिटी के अंदर इसकी एक्सेल की शीट मौजूद है। तो ये डेटा जो है ये फ्री में आपके पास अवेलेबल होता है, सुपर स्टोर का डेटा है और इसको आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं लाइक दिस। ये मेरे पास डेटा यहाँ पे आ गया, मैंने इस डेटा को सेव किया। सेव करने के बाद मैं यहाँ पे इसे पेस्ट कर लूँगा। It will be showing up here in a minute, this one, ये रहा जी डेटा, ठीक है। तो ये सुपर स्टोर का सैंपल सुपर स्टोर का डेटा है। मैं यहाँ से इसे रिमूव कर देता हूँ ताकि मेरे पास हमें फजूल में चीज़ें ना पड़ी नहीं। तो ये मेरे पास डेटा आ गया, ठीक है जी। यहाँ तक क्लियर हो गया सुपर स्टोर का डेटा मैंने कैसे लिया। मैं डायरेक्टली टैबल्यू के ऊपर चला गया और sample super store dot X L S file जो है वहाँ पे जाके ये डेटा आ गया। अब डेटा क्या है, कैसा है, वो हम पहले पढ़ेंगे, फिर हम डेटा को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे और Data Analysis ToolPak को देखेंगे। Sample data set that appears in December Tableau user group presentation. Note, geographic locations have been altered to include candidates, uh, Canadian locations, province and regions. अब ये सुपर स्टोर एक्सेल फाइल है, ठीक है। कहाँ से आई है ये? बेसिकली 2017 तक का डेटा है, 10 अप्रैल से 11 या 28 नवंबर तक, 4/10 से या 10 अप्रैल से ये 28 नवंबर तक का डेटा है मेरे ख्याल से, 4 अक्टूबर से 28 नवंबर तक का डेटा 2017 का। ये अमेरिकन सुपर स्टोर्स का डेटा है एंड वी विल सी कि इस डेटा में क्या क्या है। हम इस डेटा को ओपन करेंगे, डबल क्लिक करके मैंने ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद नाउ यू कैन सी कि इस फाइल के अंदर कुछ मैक्रोज भी हैं। जो मैक्रोज क्या होते हैं, फॉर्मूले होते हैं बेसिकली जो एक्सेल के अंदर एम्बेडेड होते हैं। फिर आपके पास कुछ और चीज़ें भी मौजूद हैं, 3 शीट्स हैं। मैं इनेबल करता हूँ इस कंटेंट को और बिल्कुल मैं इस पर ट्रस्ट करता हूँ इस फाइल पे, नो प्रॉब्लम, क्योंकि ये ऑब्वियसली एक कम्युनिटी फाइल है। और अगर आप डेटा देखें, ये डेटा बहुत बड़ा डेटा है, ठीक है। अब इस डेटा का लिंक जो है, जो जूम के अंदर अभी लोग बैठे हैं, मैं उनको अभी सेंड कर रहा हूँ जस्ट फॉर योर नॉलेज कि आप यहीं से इसे डाउनलोड कर लें। और ये वाला डेटा का लिंक मैंने हमारे व्हाट्सएप के चैनल के अंदर भी पेस्ट कर दिया, ठीक है। और यही डेटा का लिंक मैंने अपनी डिस्कॉर्ड की कम्युनिटी के अंदर भी अभी पेस्ट कर दिया, ठीक है। So you have access to this data. अगर कोई बंदा क्वेश्चन पूछता है कि डेटा कहाँ पे है आफ्टर ऑल, तो ये अभी मैंने जो, जो व्हाट्सएप का चैनल है वहाँ पे भी पेस्ट किया, डिस्कॉर्ड की कम्युनिटी के अंदर भी, ठीक है। सो आपको सर्च करने की भी ज़रूरत नहीं है। This is a big data set, really big data. अब कैसे बड़ा डेटा है, कितना बड़ा डेटा है, हम वो देखने वाले हैं, ठीक है। रेडी हैं जी आप लोग? राइट। ए से लेके हमारे जो कॉलम्स हैं, कॉलम्स का पता है ना, जो ऊपर से नीचे को चीज़ें आती हैं, अगर यहाँ से देखें तो यू तक कॉलम है। मैंने इन्हीं सभी कॉलम्स को सिलेक्ट किया और अगर आप गौर करें यहाँ पे वी पे जाता हूँ तो बाईस सी है, इक्कीस सी है। सो इस तरीके से अगर आप गौर करें तो मेरे पास यू तक कॉलम्स हैं और मेरे पास जो रोज़ हैं एक से लेके एट द एंड अगर मैं जाऊंगा उतनी रोज़ हैं। मैं यहाँ से इसको स्क्रॉल डाउन करता हूँ, मेरे पास नौ हज़ार नौ सौ चौरानवे रोज़ हैं।
नौ हज़ार नौ सौ चौरानवे, nine thousand nine hundred ninety four rows, ठीक है। अब एक तरीकाकार ये है कि मैं यहाँ से स्क्रॉल अप करूँ और वापस जाऊँ। दूसरा तरीकाकार ये है मैं यहाँ पे क्लिक करूँ, कंट्रोल का बटन दबाऊं और डाउन एरो की दबा दूं, कंट्रोल का button and down arrow key, control का बटन एंड डाउन एरो की, तो ये मुझे डायरेक्टली नीचे ले जाएगा उसी एक फाइल के ऊपर, ठीक है। सो आप इसको भी चला के देख सकते हैं, कंट्रोल का बटन एंड डाउन एरो की, और ये इंशाल्लाह आपको टोटली नीचे वाली साइड पे एंड तक ले जाए। अब मेरे पास ये क्यों नहीं हो रहा, because I have actually added this function in MacBook और उस वजह से मेरे पास ये नहीं हो रहा। कंट्रोल शिफ्ट डाउन करेंगे तो सारा सेलेक्ट हो जाएगा, कंट्रोल डाउन दबाएंगे तो सिर्फ ये कर्सर नीचे आएगा। कंट्रोल शिफ्ट डाउन या कंट्रोल डाउन, ठीक है, डाउन एरो की के साथ। अगर आप यही काम कंट्रोल के साथ, कंट्रोल के साथ राइट, राइट को जाते हैं तो यही आपका कंट्रोल यहाँ पे आ जाएगा। एक और इसकी की है, कंट्रोल दबा के एंड का बटन दबा दें, तब भी ये कह रहे हैं कि जी एंड पे आ जाएगा, but I don't see that one working here. So usually control के बटन के साथ आप शॉर्टकट कीज के साथ इसे यूज कर सकते हैं। इसके लिए मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा navigating through Excel cells shortcut, ये चेक करें, ये है जी नेविगेटिंग थ्रू एक्सेल शॉर्टकट्स। अगर आप इमेजेस पे जाएंगे तो somebody might have put already the shortcuts like this. ये है वो shortcut which can help you. For example this file, यहाँ पे कंट्रोल ओ दबाएंगे टू ओपन अ वर्कबुक, और ये सारी चीज़ें कंट्रोल और शिफ्ट के साथ चल रही हैं। ये वर्कबुक शॉर्टकट्स हैं, ये हैं सिलेक्शन शॉर्टकट, ये हैं जनरल शॉर्टकट कीज, ये आपको याद होनी चाहिए, बार बार काम करने से याद हो जाती हैं। एडिटिंग शॉर्टकट कीज हैं, फिर आपके पास नेविगेटिंग शॉर्टकट की हैं, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Tab, shift tab, control G F five, end, home, page down, page down, page up, page up, arrow, ठीक है। सो यहाँ से ये आप देख सकते हैं। इसका लिंक भी मैं आपको भेज रहा हूँ अभी, ताकि ये भी आपके पास सेव हो जाए, because this is the most important I would say thing that you should keep in mind जब आप एक्सेल की प्रैक्टिस कर रहे हो। अगेन ये चीज़ मैं आपको एक्सेल में भी उधर भी भेज रहा हूँ, व्हाट्सएप चैनल के अंदर भी, and I am also sending you in Discord server, और आपके पास चैट में भी सेंड कर दिए, राइट। तो <clears throat> अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है you can write down in the chat, तो मैं वहाँ पे आपको आंसर करता जाऊँगा। यहाँ तक क्लियर हो गया कि कितनी, किस तरीके से हम चीज़ों को देखते हैं। अब आपने देखा होगा कि मेरे पास नौ सौ कुछ रोज हैं, और मेरे पास अगर अब मैं यहाँ से शिफ्ट दबा के रखूं और राइट साइड पे चला जाऊं, ये सेल सेलेक्ट करता हूं, तो जितने मैंने सेल सेलेक्ट किए उतने कॉलम है मेरे पास। इसका मतलब मेरे पास इक्कीस कॉलम्स हैं। कितने कॉलम्स हैं?
इक्कीस, इक्कीस कॉलम्स हैं और नौ हज़ार नौ सौ चौरानवे रोज हैं। इक्कीस कॉलम्स, नौ हज़ार नौ सौ चौरानवे rows. Let's jump into it. मैं यहाँ पे लिखता हूँ इक्वल टू इक्कीस मल्टीप्लाइड बाय नौ हज़ार नौ सौ चौरानवे, ये आता है बीस हज़ार आठ सौ चौहत्तर सेल्स। यानी कि हमारे पास बीस हज़ार पॉइंट्स के करीब डेटा है, बीस हज़ार आठ सौ चौहत्तर सेल्स हैं। कितने सेल्स हैं? Twenty thousand eight hundred seventy four. अब ये जितने सेल्स हैं इसका मतलब है ये रोज और कॉलम्स को मल्टीप्लाई करके बने, रोज और कॉलम्स को मल्टीप्लाई करके। इनको हम डेटा पॉइंट्स भी बोलते हैं, इनको हम सेल्स भी बोलते हैं, और इनके कई और नाम भी हैं जब हम डेटा को डिस्कस कर रहे होते हैं। ठीक है, अब ये जो हमने मल्टीप्लाई किया रोज वर्सेस कॉलम को, ये हमारे पास डेटा पॉइंट्स आ गए। अब सेकंड चीज क्या है, अगर आप गौर करें हर एक कॉलम जो है उसका हेडर है, ये जो है हेडर है। अब मैं क्या करता हूँ, let me see, equal to इक्कीस मल्टीप्लाइड बाय नौ हज़ार नौ सौ चौरानवे, यस ये तकरीबन ज़्यादा बनते हैं। सॉरी मेरी मिस्टेक मेरे से हुई है कि मैंने नौ सौ चौरानवे के साथ इसे मल्टीप्लाई कर दिया। Thank you for pointing that out Khurram भाई। और दैट शोज़ कि आप लोग इंटरेस्ट लेके सुन रहे हैं। नौ हज़ार नौ सौ चौरानवे से करना था, मैंने इसको और नौ सौ चौरानवे से कर दिया था, दैट वाज माई मिस्टेक। और अगर यहाँ पे आप गौर करें, आपके पास जो टोटल सेल्स हैं वो हैं इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, दो लाख नौ हज़ार आठ सौ चौहत्तर, दो लाख नौ हज़ार आठ सौ चौहत्तर, दो लाख के करीब आपके पास सेल्स हैं, which is much more than a normal Excel sheet. अभी तक आप में से कितने लोग हैं जिन्होंने इतने बड़े डेटा सेट को हैंडल किया है इनसाइड एक्सेल? क्या आपने अभी तक हैंडल किया है इतने बड़े डेटा सेट को एक्सेल के अंदर? अगर किया दैट्स गुड, अगर नहीं किया no problem, now we are going to see. अब मैं क्या करने वाला हूँ, आपको एक चीज़ यहाँ पे दिखाने वाला हूँ दैट इज़ वेरी क्रूशियल। अगर मैं सिर्फ और सिर्फ इसकी टॉप टेन रोज ले लूँ, टॉप टेन रोज, और मैं इस डेटा को कॉपी करूं, ठीक है, कॉपी करके मैं यहाँ पे नई शीट बना के यहाँ पे लिखूं टॉप टेन रोज, ठीक है, और मैं यहाँ पे इसे पेस्ट कर देता हूँ। अब पर अगर आप गौर करें, जो डेटा हमारे पास पहली शीट में है, this one which has two lakh something thousand cells, उसी डेटा की शेप में हमारे पास यहाँ पे डेटा मौजूद है which is less than two lakh. अगर इसको मैं काउंट करूं तो this would be ten rows equal to ten multiplied by twenty one, दो सौ दस सेल्स हैं हमारे पास। दो सौ दस हमारे पास यहाँ पे हैं, और अगर पिछली शीट देखें तो हमारे पास सेल्स हैं टोटल इक्कीस मल्टीप्लाइड बाई नौ हज़ार नौ सौ चौरानवे, ये बनते हैं बीस लाख। अब इनका अगर मैं डिफरेंस निकालूं दिस माइनस दिस, तो हमारे पास तकरीबन दो लाख नौ हज़ार छः सौ चौरासी के करीब एक्स्ट्रा सेल्स हैं ऑर्डर वाली शीट में, instead of having top row sheet. ऐसा ही है। अब एक मज़े की बात बताऊं, छोटी सी मज़े की बात, जो फॉर्मूले इस एक छोटी शीट पे लगेंगे वही फॉर्मूले बड़ी शीट पे लगेंगे। जो स्ट्रेटजी आप दस रोज पे यूज करेंगे वही स्ट्रेटजीज आप बड़े डेटा पे यूज करेंगे। जो टाइप ऑफ एनालिसिस आप यहाँ पे यूज करेंगे exactly 99% percent of the time आप सेम स्ट्रेटजी बड़ी डेटा शीट पे यूज करेंगे। इसका मतलब क्या हुआ, हमारी तरफ से दो लाख के बजाय दो मिलियन के बजाय दो बिलियन रोज भी हो जाएं, doesn't matter until unless you know कि आपके पास अच्छा पीसी है, आप उस पर कंप्यूटेशन कर सकते हैं, आपके पास अच्छा अंडरस्टैंडिंग ऑफ नॉलेज है कि डेटा आया कहाँ से है, and then there are some other things. Of course हम कुछ चीज़ें आप देखेंगे कि किस तरीके से डेटा बड़ा जो है वो ज़्यादा ज़रूरी है और छोटा इतना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। मतलब ज़रूरी है लेकिन अंडरस्टैंडिंग के लिए बड़े डेटा से अंडरस्टैंडिंग अच्छे तरीके से लेते हैं। अब मैं छोटे डेटा को पीछे ले आता हूँ, बल्कि इधर ही रहने देता हूँ, बड़े डेटा को पीछे रखते हैं, छोटे को आगे, ठीक है। अब देखिएगा एक तरीकाकार मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहला काम आप क्या करते हैं जब बड़े डेटा से हैंडल करते हैं? सबसे पहला काम आपका होता है आप टॉप रो को फ्रीज कर देते हैं। आप व्यू में जाते हैं, ठीक है, व्यू में जाने के बाद आपके पास यहाँ पे कुछ ऑप्शंस अवेलेबल होती हैं कि आप किसी चीज़ को किस तरीके से फ्रीज कर सकते हैं। लेट मी सी कि व्यू में है या होम में है। आई विल चेक दैट, क्योंकि मेरे पास यहाँ पे फ्रीज की ऑप्शन नहीं आ रही, फ्रीज टॉप रो की। Let me see again, page layout, background, it should be in the view, but for me somehow, yes, this is here, freeze panes. अब आप गौर करें, keep rows and column visible while the rest of the worksheet scroll, ठीक है, freeze top row, freeze first column या दिस वन। मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे क्लिक करता हूँ ऑर्डर आईडी पे, इसमें जाके फ्रीज पेन्स कर देता हूँ। अब देखिएगा, अगर मैं नीचे जा रहा हूँ ना, टॉप रो वहीं की वहीं है, स्क्रॉल डाउन कर रहा हूँ, टॉप रो वहीं की वहीं है, चेक करें। This is how you can freeze a pane. अगर मैं राइट साइड पे जा रहा हूँ या लेफ्ट साइड पे जा रहा हूँ, मेरे पास जो फर्स्ट कॉलम है वो वैसे का वैसा ही है, ठीक है, यानी like this. So this is how you can handle this first row and first column freeze. अगर अनफ्रीज करना चाहते हैं यहीं पे अनफ्रीज कर दें, अगर टॉप रो फ्रीज करनी है समथिंग लाइक दिस, और अगर आपने दोनों करने हैं तो समथिंग लाइक दिस, ठीक है। ये हो गया आपके पास फ्रीज। अब आप गौर करें, जहां पे मेरे कर्सर का क्लिक होता है ना, वहीं से फ्रीज हो जाती है पेन। तो हमने क्या करना है, हमेशा फर्स्ट फर्स्ट कॉलम को छोड़ के एंड फर्स्ट रो को छोड़ के जो आपका बी टू सेल होगा, आपने वहां से फ्रीज करनी होती हैं पेन्स, क्योंकि हेडर्स आपको चाहिए, ये हेडर्स हैं सारे के सारे, और आपको ये वाली रो भी चाहिए। सो मैं इस तरीके से इनको फ्रीज करता हूँ। अब देखें कि हमारे पास राइट साइड और लेफ्ट साइड पे भी काम कर रही है चीज़, और आपका यहाँ पे भी काम कर रहा है। ठीक है जी, यहाँ तक क्लियर हो गया जी आपको किस तरीके से चीज़ें काम करनी है। ठीक हो गया। अब ये जो डेटा सेट है इसी को एज एन एग्जांपल हम आगे लेके चलेंगे आने वाले दिनों के अंदर भी। तो इस डेटा सेट को आप एक दफ़ा सेव कर लें, ये पावर बीआई में भी यूज़ होना है, टैबलियो में भी और यहाँ पे भी। तो ये डेटा सेट हमारी मेन, अ, जो है वो जर्नी का हिस्सा होंगे। अच्छा, यही काम अब मैं यहाँ पे करता हूँ। क्या मुझे यहाँ पे रो और कॉलम को फ्रीज करने की ज़रूरत है क्योंकि डेटा सेट छोटा है? नहीं। क्यों? क्योंकि मेरे, मेरे सामने है, मतलब इसको मैं जूम इन भी करता हूँ, कितना की जूम इन हो जाएगा, I don't need to do that. ठीक है, हाँ एक चीज़ हो सकती है, मुझे कॉलम को फ्रीज करने की ज़रूरत है, क्योंकि जब मैं स्क्रॉल राइट करता हूँ then the column, the first column disappears, but I need to know कि रो आईडी क्या है। So I will just go here, freeze first column, simple, लो जी। ठीक है। On the other side, the best practice is always freezing the first row and first column. That's the best practice. Freezing both panes like this. ठीक हो गया। ये तो हो गया फ्रीज कैसे करना है पेन को। दूसरी चीज, आप हमेशा अपने हेडर को, यानी कि जितना भी आपके हेडर के अंदर चीजें मौजूद हैं, you actually colour them differently, ताकि वो बिल्कुल यूनिक वे में नजर आए। मेरे ये प्रैक्टिस है, मैं बोल्ड और हाईलाइट कर देता हूँ उन्हें। इसी तरीके से मैं टॉप रो को यहाँ से भी बोल्ड एंड हाईलाइट करूंगा ताकि मुझे ये कॉलम्स नजर आए। और कॉलम्स को हम क्या बोलते हैं पता सबको है, बताता कोई नहीं है। कॉलम्स को हम वेरिएबल्स बोलते हैं। ये सारे के सारे वेरिएबल्स हैं। ठीक है, अब गौर कीजिएगा, मैं यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे डबल क्लिक करता हूँ तो सारे अपनी शेप के हिसाब से एडजस्ट हो जाते हैं, यानी कि कॉलम की विड्थ एंड हाइट ऑटोमेटिकली यहाँ पे एडजस्ट हो जाती है। नाउ अब हम क्या देखने वाले हैं, एक अगली चीज़ जिसको हम बोलते हैं फिल्टर्स। फिल्टर्स क्या होते हैं हम वो देखेंगे, क्योंकि मैंने ये देखना है कि हर वेरिएबल में कितनी यूनिक वैल्यूज हैं। <clears throat> हर वेरिएबल में कितनी यूनिक वैल्यूज हैं। उसका सबसे आसान तरीका ये है कि आप डेटा पे जाएं, पहली रो के किसी भी हेडर पे क्लिक कर लें और ये फिल्टर पे क्लिक कर दें, जिसका शॉर्टकट की है कंट्रोल शिफ्ट एल, जो आपको दिखा भी रहा है। जैसे आप क्लिक करेंगे ये इस तरीके से एरो साइन आ जाएगा हर एक रो के साथ। ठीक है, वो एरो साइन के थ्रू आप डेटा को इजीली फिल्टर कर पाएंगे। जिनका सिस्टम स्लो है या जिनके सिस्टम में रैम कम है, उनका फिल्टर ये थोड़ा लेट काम करेगा। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ ना, look it's judging and coming up in a minute, क्योंकि ये सारे के सारे सेल्स को एनालाइज कर रहा है। ठीक है, एंड समटाइम्स आपके पास ये हैश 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 आ रहा होगा। इस, इसकी वजह यह है कि आप जूम इन जब ज़्यादा कर लेते हैं तो कभी कभार आपके पास इस तरीके से डेटा आ जाता है, तो उसको थोड़ा सा जूम आउट करेंगे then it will be fine for you. ठीक है, अब आप देख लें कि आपके पास कितनी किस्म के कॉलम्स यहाँ पे मौजूद हैं। पहली है रो आईडी जो न्यूमेरिक कॉलम है, ऑर्डर आईडी ये न्यूमेरिक एंड टेक्स्ट दोनों मिलके बना हुआ है, ऑर्डर डेट ये डेट फॉर्मेट में है, जिनको पता है लास्ट lecture जिन्होंने सुना है उन्हें पता होगा। शिप डेट ये भी डेट फॉर्मेट में, शिप मोड ये आपका कैटेगोरिकल वेरिएबल है, क्यों? क्योंकि इसके अंदर जो वैल्यूज हैं वो सारी की सारी क्या हैं, लिखी हुई हैं। सेकंड क्लास है, standard class, second class, first class, same day, तो ये ऑर्डर है बेसिकली। क्या है? ऑर्डर। ये कौन सा है? ऑर्डिनल वेरिएबल है शिप डेट वाला। कस्टमर आईडी में आ जाए तो नंबर एंड दूसरी चीज़ है, कस्टमर नेम क्या है, ये नॉमिनल वेरिएबल है, ठीक है। सेगमेंट क्या है, कंज्यूमर है, कॉर्पोरेट है, होम ऑफिस है, ये तीनों डिफरेंट है, इनमें कोई ऑर्डर नहीं है, तो ये ऑर्डिनल वेरिएबल है, ठीक है। समझ आ रही? जो हमने स्टार्ट में पढ़ा था कंट्री है तो ये नॉमिनल है, ऑफ कोर्स ये यूनाइटेड स्टेट्स का सारा डेटा है, तो we will keep that in mind. City हमारे पास कौन से हैं, ये सारे के सारे सिटीज हैं, ठीक है, और ये भी हमारे पास क्या है, नॉमिनल वेरिएबल। स्टेट जैसे प्रोविंस होते हैं वैसे स्टेट्स होती हैं, तो ये भी आपके नॉमिनल वेरिएबल है। पोस्ट कोड आपका न्यूमेरिक वेरिएबल है। रीजन आपका कैटेगोरिकल वेरिएबल है, कैटेगोरिकल नॉमिनल वेरिएबल है बेसिकली, ऑर्डिनल नहीं है। प्रोडक्ट नंबर अगेन आपके पास जनरल है। देन यू हैव कैटेगरी, ये भी आपके पास कैटेगोरिकल वेरिएबल है, सब कैटेगरीज भी। फिर आपके पास है जनाब प्रोडक्ट का नाम, और फिर आपके पास है सेल्स, ये न्यूमेरिक है, क्वांटिटी भी न्यूमेरिक है, डिस्काउंट भी न्यूमेरिक है, प्रॉफिट भी न्यूमेरिक है, ठीक है। अब जो चीज़ ऑर्डिनल है उसके अंदर ऑर्डर होगा, जैसे मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे second class, first class, same day, standard class, ये आपके पास ऑर्डिनल है। ऑर्डिनल क्यों है? क्योंकि ये डिलीवरी पे डिपेंड करता है, शिपिंग मोड क्या है, कितना फास्ट करना है, कितना स्लो, कितना और स्लो, ठीक है। तो इस वजह से इसको हम बोलते हैं शिप मोड। शिप मोड क्या है? ये एक ऑर्डिनल वेरिएबल है। क्यों? क्योंकि इसमें कैटेगरीज हैं जो डिपेंड करता है कि फास्ट कितना है, स्लो कितना, कितना स्लो, यानी कि एक ऑर्डर की बेस पे है। फर्स्ट क्लास शिप मोड जो होता है इसका मतलब है बहुत हाई स्पीड पे करना है। सेकंड क्लास थोड़ा सा स्लो, स्टैंडर्ड का मतलब कि जैसे यूजुअली सभी को शिप करते हैं, और इसके अलावा आपके पास जो चौथी कैटेगरी वो होगी। अब इस डेटा को अंडरस्टैंड करके, सिर्फ हेडर्स को अंडरस्टैंड अगर आप करें तो आपके पास कोई बंदा ऑर्डर कर रहा है, ऑर्डर आईडी ये बता रही है, डेट क्या है वो ये बता रहा है, फिर वो ये देख रहे हैं कि आपके पास शिपिंग हो रही है किसी चीज़ की, इसका मतलब है something is online working in this data. तो हम डेटा की अंडरस्टैंडिंग ले रहे हैं ना, हमने ये देखना है कि इस डेटा में क्या क्या है। फिर आपके पास कस्टमर आईडी आ रही है, इसका मतलब कोई कस्टमर है, उसका नाम भी है, फिर सेगमेंट भी है कि कस्टमर कौन सा है, कंज्यूमर है, कॉर्पोरेट है या होम ऑफिस वाला है। फिर कंट्री आ रहा है, फिर सिटी आ रहा है। इसका मतलब यूनाइटेड स्टेट्स का डेटा है, पूरे कंट्री का, डिफरेंट सिटीज़ का, डिफरेंट स्टेट्स का, जिसमें कोई कस्टमर ऑर्डर कर रहा है डेटा को based on something online shopping, ठीक है।
इसका पोस्ट कोड भी है, रीजन भी आ गया। प्रोडक्ट हमारे पास कौन कौन सी हैं, हमारे पास ये प्रोडक्ट्स हैं। अगर देखा जाए फर्नीचर है, ऑफिस सप्लाईज एंड टेक्नोलॉजी, यानी कि कोई furniture, office supplies and technologies की कैटेगरी में कोई चीज, कोई स्टोर है जो सेल कर रहा है। And then we have categories here, ये हमने देख ली, सॉरी। यहाँ पे हम आते हैं, ये सब कैटेगरीज हैं, यानी कि फर्नीचर में कौन सी कैटेगरी है एंड देन बाकी चीज़ें। इसका मतलब है सब कैटेगरीज उस स्टोर की ये हैं। जैसे आप दराज डॉट कॉम का डेटा देख लें, इसी तरह ये कोई सुपर स्टोर का डेटा है जहाँ पे सिर्फ furniture, office supplies and technology sale हो रही है, ठीक है। देन बाकायदा प्रोडक्ट का नेम भी है, यानी कि ये स्पेसिफिक है। फिर उसको ब्रॉडर लेवल पे उन्होंने डिफरेंट कैटेगरीज में डिवाइड किया, फिर एक और मेजर कैटेगरी में डिवाइड किया। तो आपके प्रोडक्ट्स ये हैं जो सब कैटेगरी में, फिर मेजर कैटेगरी में तीन जगहों पे डिवाइड की गई। यानी कि फर्नीचर है, फर्नीचर के अंदर चेयर टेबल्स वगैरह हैं, फिर उनका आगे मॉडल है। सो दैट मीन्स कि आपका डेटा कैटेगरीज में डिवाइड है, ठीक है। एट द एंड हमारे पास सेल्स आ रही है, उनकी क्वांटिटी आ रही है, डिस्काउंट एंड प्रॉफिट आ रहा है, ठीक है। अब अगर गौर करें इसमें टाइम की स्टैम्प्स भी लगी हैं, इसका मतलब ये डेटा जो है ये क्या है, बिल्कुल आपके दिमाग में जो चीज़ आ रही है वही, ये टाइम सीरीज का डेटा भी है, टाइम बेस्ड। इस डेटा को बोलते हैं टाइम सीरीज का डेटा। क्यों? अगर आप गौर करें यहाँ पे, यहाँ पे आपके पास 2014, 15, 16, 17 का डेटा मौजूद है, और अगर आप यहाँ पे प्लस बटन पे क्लिक करें तो हर महीने का डेटा मौजूद है, हर महीने के अंदर हर डेट का डेटा मौजूद है आपके पास। यानी कि पूरे 4 सालों का डेटा है ये। कितने सालों का? 4 सालों का। मुझे कैसे पता चला? अगर मैं थोड़ा जूम इन करूं यहाँ पे, मैंने जैसे फिल्टर पे क्लिक किया तो इसने मुझे बताया 14, 15, 16, 17, 4 साल है। प्लस पे क्लिक करूंगा तो ये बताएगा कि सारे महीनों का डेटा है। अगेन मैं किसी भी एक प्लस पे क्लिक करूंगा, इट विल शो मी कि ये यकम से लेके एंड ऑफ द मंथ तक का डेटा हमारे पास मौजूद है। समझ आ गई बात की? इस वजह से ये डेटा टाइम सीरीज का डेटा है and this data has a unique understanding के हम यहाँ पे पैटर्न जनरेट कर सकते हैं, यानी कि डिफरेंट किस्म के प्लॉट्स बना के कोई आउटपुट ले सकते हैं कि 4 सालों में इस सुपर स्टोर ने क्या सेल की, किस साल में सबसे ज़्यादा थी। मैं आपको बताता हूँ इससे क्या-क्या हम कर सकते हैं। इस सुपर स्टोर से हम कुछ चीज़ें अंडरस्टैंड कर पाएंगे, बड़ी गौर से सुनिएगा और इन्हें लिखते जाइएगा। पहली चीज़, 4 साल का डेटा है, सुपर स्टोर का डेटा है, हर सिटी का डेटा है, हर स्टेट का डेटा है, हर जगह का डेटा है, कस्टमर्स की प्रेफरेंसेस का डेटा है, 3 मेजर कैटेगरीज हैं, मल्टीपल सब कैटेगरीज हैं और प्रोडक्ट्स भी हैं। क्या आप हर साल की बेस पे या इन 4 सालों के बेस पे मुझे कुछ सवालों के जवाब दे सकते हैं? पहला सवाल क्या है, किस सिटी में सबसे ज़्यादा सेल हुई है फर्नीचर की? Can you find it out इस डेटा की बेस पे? बिल्कुल। अब दूसरा सवाल सुनिएगा, ये सवाल लिखते जाइए, आपने असाइनमेंट सबमिट करवानी है, मैं तरीकाकार आपको बताऊंगा, यू विल सी दैट। किस सिटी में सबसे ज़्यादा सेल हुई है, पहला क्वेश्चन।
दूसरा क्वेश्चन, किस रीजन में सबसे ज़्यादा टेक्नोलॉजिकल प्रोडक्ट्स की सेल हुई है? टेक्नोलॉजिकल प्रोडक्ट्स, पहले का फर्नीचर था, दूसरे में टेक्नोलॉजी है। रीजन की बात कर रहा हूँ, नॉट सिटी, ठीक है। सबसे ज़्यादा किस प्रोडक्ट की प्राइस है, उसका प्रोडक्ट नेम बताना है। फिर अगली चीज़, साल के किस हिस्से में सबसे ज़्यादा सेल हुई है सुपर स्टोर की एज अ होल, हर कैटेगरी में कंबाइंड, साल के किस हिस्से में, यानी कि 2014 है तो 2014 के किस हिस्से में सबसे ज़्यादा सेल हुई है? जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, कोई एक महीना हो सकता है, कोई पैटर्न हो सकता है। और ये लाइन प्लॉट से आपको पता चल जाएगा। अगर आप लाइन प्लॉट बनाएंगे या कोई भी प्लॉट बनाएंगे सेल का बेस्ड ऑन द डेटा, तो आपको पता चल जाएगा। फिर आपने इस क्वेश्चन का आंसर देना है कि आपकी सबसे ज़्यादा जो सेल होने वाली प्रोडक्ट है वो कौन सी है इन चारों सालों में, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जितने हैं, अगर आप में से किसी ने लिख लिए हैं तो please write down in the chat और इसे कॉपी पेस्ट करके also write down in the Discord server, ताकि बाकी लोगों के पास भी इसके आंसर आ जाए। ठीक है जी, यहाँ तक क्लियर होगी बात। अब आगे चलते हैं। एक क्वेश्चन बड़ा इंटरेस्टिंग है जिसका आंसर मैं आप देता हूँ। क्या हम इस डेटा को कह सकते हैं कि ये मल्टी डायमेंशनल डेटा है? ये क्वेश्चन आया, ठीक है। ये डेटा टू डायमेंशनल ही होता है। जब एक्सेल की शीट में बात होती है ये टू डायमेंशनल डेटा ही होता है, यानी कि एक डायरेक्शन आपके ऊपर से नीचे है, एक डायरेक्शन लेफ्ट टू राइट है, ठीक है। ये टू डायमेंशनल डेटा। लेकिन जब कॉलम्स हमारे पास आते हैं हम इसको हाई डायमेंशनल डेटा बोल सकते हैं। जितने ज़्यादा कॉलम्स हैं उतने ज़्यादा वेरिएबल्स हैं, और जितने ज़्यादा वेरिएबल्स हैं उतनी ज़्यादा डायमेंशन होती हैं डेटा की, ठीक है। अगर मेरे पास सिर्फ होता कि ये कस्टमर ने कितनी सेल ली है तो ये एक डायमेंशन हो जाती। मेरे पास क्योंकि एक और डेटा है, ये कस्टमर का सिटी क्या है, तो ये हमारे पास दो डिफरेंट डायमेंशंस होगी एक ही सेल की। एक बता रही कस्टमर का नाम, दूसरी बता रही है सिटी। फिर एक और डायमेंशन हो सकती है कि इस सिटी को अगर हम गौर से देखें तो ये इसका पोस्टल कोड क्या है, रीजन, रीजन क्या है। तो अगर आप देखें तो रीजन और स्टेट को अगर मिलाएं तो ये मल्टीपल डायमेंशंस होगी। फिर इसी तरीके से इसने क्या खरीदा वो एक और डायमेंशन, तो इसको हम मल्टीवेरिएट डेटा बोलते हैं, यानी कि मल्टीपल जिसमें वेरिएबल्स हों। अब मैं आपको समझाता हूँ मल्टीवेरिएट क्या होता है, यूनिवेरिएट क्या होता है। अगर मेरे पास ये एक डेटा हो जिसमें सिर्फ और सिर्फ कस्टमर के नाम है, मैं यहाँ पे इसे लिख दूँ, ये मेरे पास यूनिवेरिएट यानी कि एक वेरिएबल है हमारे पास, इसको हम यूनिवेरिएट डेटा बोलते हैं या यूनिवेरिएट बोलते हैं, ठीक है। दिस इज कॉल्ड यूनिवेरिएट। यहाँ तक क्लियर है?
ठीक है, अब अगली चीज़ क्या है कि यहाँ पे यूनिवेरिएट के साथ अगर मैं एक और पॉइंट पकड़ूं, मैं यहाँ से फर्नीचर की कैटेगरी को उठाऊं और इसको यहाँ पे पेस्ट कर दूं, सॉरी इन शीट, तो ये हो गया आपका बाईवेरिएट। पहला था यूनिवेरिएट क्योंकि एक कॉलम था। जब आप एक कॉलम को डिस्कस करते हैं उसको बोला जाता है यूनिवेरिएट एनालिसिस, यानी कि आप एक ही कॉलम के अंदर रह के उसका एनालिसिस कर रहे हैं। This is called univariate analysis, univariate analysis, univariate analysis. Again मैं यहाँ पे लिखता हूँ यूनिवेरिएट एनालिसिस। ठीक है, जब आप एक कॉलम को डिस्कस करते हैं, अगर आप दोनों को कंबाइन डिस्कस करेंगे this is called bivariate analysis. और जब आप दो से ज्यादा को डिस्कस करते हैं, इसमें एक कॉलम को डिस्कस किया जाता है, इसमें दो, इसमें मोर देन टू, यानी कि तीन या तीन से ज्यादा, तो उसको बोलते हैं मल्टीवेरिएट एनालिसिस। ठीक है, ये तीनों चीजों की समझ आ गई। मल्टीवेरिएट क्या होता है, यूनिवेरिएट क्या होता है, बाईवेरिएट क्या होता है, यहां तक क्लियर हो गया। अब मल्टीवेरिएट को हम मल्टी डायमेंशन भी बोल सकते हैं। वन डायमेंशन का मतलब यह है कि ऊपर से नीचे को देखना। This is not about physical dimensions of data. मैं वो फिजिकल डायमेंशन नहीं जो फिजिक्स वाली टू डी थ्री डी होती है उसकी बात नहीं कर रहा, ये डेटा की डायमेंशंस की बात हो रही है। हमारे पास जब एनालिसिस के वर्ड को स्टैटिस्टिक्स में चेंज कर दिया जाता है तो उसे बोला जाता है यूनिवेरिएट स्टैटिस्टिक्स, यानी कि जो एक कॉलम के बारे में अगर कोई आप एनालिसिस करें उसको बोला जाता है यूनिवेरिएट स्टैटिस्टिक्स। बाईवेरिएट स्टैटिस्टिक्स क्या होंगी? अगर आप एक ही कॉलम के बारे में मल्टीपल कोई किस्म की बातें करेंगे, एनालाइज करेंगे, यानी कि मैं यहाँ पे कहता हूँ कि ये बंदा पांच दफ़ा आ रहा है, ये दो दफ़ा आ रहा है और ये भी दो दफ़ा आ रही है, ये एक दफ़ा आ रहा है। So this kind of analysis and outputs are called by univariate statistics. अगर मैं बात करूं क्लेयर गुटे ने फर्नीचर जो है वो उस कैटेगरी में परचेजिंग की है, बोर्स, बोर्स, ब्रोसिना हॉफमैन ने इन कैटेगरीज में किया, फ्लान ने इन कैटेगरीज में किया। This is called bivariate statistics. और अगर मैं कहूं कि इनके अलावा जो इनकी सेल्स हैं मैं उनका भी डेटा यहाँ पे अगर लिखूं समथिंग लाइक दिस, और मैं अब इन तीनों के बारे में बात करूं कि इन्होंने जो फर्नीचर में सेल की है वो इतनी है, फलां में इतनी है, फलां में इतनी है। जब मैं तीनों के बारे में बात करूं तो इसको बोलते हैं मल्टीवेरिएट स्टैटिस्टिक्स। इसी के अंदर मैं मल्टीपल अगर टेबल्स और डाल दूं, ये तीनों डालता हूं यहाँ पे एंड यहाँ पे डालता हूँ, सॉरी फॉर दैट, मैं इनको पहले कट करके आगे कर लूँ।
यहाँ पे, and then I go back, copy this, come back, paste here. So ये आपके पास जो है ये अभी भी मल्टीवेरिएट है क्योंकि मोर देन टू है। तो जब आप दो से ज़्यादा बात करेंगे इसको मल्टीवेरिएट एनालिसिस ही बोलेंगे और मल्टीवेरिएट स्टैटिस्टिक्स बोलते हैं। यूनिवेरिएट से हम काम स्टार्ट करते हैं हमेशा, फिर बाइवेरिएट को देखते हैं, फिर मल्टीवेरिएट की तरफ जाते हैं। तो हमेशा आपने याद रखना है कि univariate is the key to understand the data, then we go towards bivariate and at the end we go towards multivariate analysis and statistics. That's exactly we are going to do using this data analysis ToolPak. यहाँ तक समझ आ गई किस तरीके से हमने करनी है चीज़ें? ओके, होपफुली आपको समझ आ गई होगी। अब हम टॉप टेन रोज को जब अंडरस्टैंड कर रहे हैं, यहाँ पे हमारे पास ये सारी की सारी चीज़ें आ गई हैं, हमारे पास बहुत ज़्यादा डिटेल में डेटा मौजूद है। हम क्या करेंगे, इस पूरे के पूरे डेटा को जो मैंने स्टार्ट में आपको बताया था, थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ। जूम आउट करने के बाद मैं यहाँ से इसको सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ तक कंट्रोल टी दबा देता हूँ और इस पूरे के पूरे को टेबल के अंदर मैंने ऐड कर दिया। अब आप गौर करें, मैंने जैसे कंट्रोल टी दबा के ऐड किया है, जैसे मैंने कंट्रोल टी दबाया ये ऑटोमेटिकली टेबल में कन्वर्ट हो गया। अब गौर करें, ये मुझे कह रहा है ऑटोमेटिकली कि analyse data looks for patterns in your data and it can use to create intelligent personalised suggestion, launch analyse data. और जैसे मैंने एनालाइज डेटा पे लॉन्च किया है, उसने बोला we can't create any suggestion from your data, we gave it our best try. मतलब ये कि जब होम पे जाके आप ये जो एनालाइज डेटा वाला एक फंक्शन एड्स एड इन है यहाँ पे जो हमने की हुई, अगर हम इस डेटा को पूरे को सिलेक्ट करते हैं और एनालाइज डेटा पे जाके कोई चीज़ पे क्लिक करते हैं, then it should give us some kind of outputs, but it didn't do. क्यों? क्योंकि हमने इसको टेबल में ऐड किया हुआ है and it didn't analyse the data. अब हम क्या कर सकते हैं, टेबल डिज़ाइन पे जाके यहाँ पे हम टोटल रो भी ऐड कर सकते हैं जो हमारे पास नीचे आ गई है टोटल रो, और वो टोटल रो हमने सिर्फ इसकी नहीं की, हम बाकियों की भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे भी ला सकते हैं। यहाँ से आप देखें, अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा जूम इन करता हूँ पहले, ये हमारी टोटल रो है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ और इसको मैं कहता हूँ जनाबे वाला सम सम और सॉरी सम सम एंड सम। अब आप गौर करें कि हमारे पास, अगर आप गौर करें जो सेंस बनती है वो देखते हैं क्या बनती है। हमने सेल्स की बात की तो टोटल सेल हमारे पास ये हो गई, ऐसे ही है। टोटल सेल्स हमारे पास डॉलर्स के अंदर या यूरोज के अंदर जो भी करेंसी ये वाली होगी। अगर हम यहाँ पे देखें तो क्वांटिटी है, इसको भी हम सम ही करेंगे क्योंकि हमने उनतालीस चीज़ें इन टोटल बेची हैं।
ठीक है, उसमें से सात ये वाला डेस्क एसेसरीज हैं, दो हमारे पास Alden fold, roll cart system and so on so forth. उनतालीस टोटल चीज़ें हमारी गई हैं, उनतालीस काउंट गए हैं। डिस्काउंट की बात की जाए तो हम जब सम करते हैं तो टोटल इतना आता है। इसकी सेंस ही नहीं बनती कि हम सम करें डिस्काउंट को, क्योंकि डिस्काउंट जब इकट्ठा करते हैं doesn't give give us any answer. तो हम क्या क्या कर सकते हैं, इसको हम एवरेज पे ले जाते हैं कि on an average we gave point one percent discount, on an average we gave point one percent discount, क्योंकि अब हमें यहाँ पे एवरेज चाहिए, not the count, not the sum, क्योंकि डिस्काउंट का सेंस नहीं बनती अगर आप इसको सम पे करते हैं add. So on an average इस सेल में हमने on an average point one zero five discount दिया। अगर आप इसका मीडियन चाहते हैं वो भी मिल जाएगा, स्टैंडर्ड डेविएशन भी मिल जाएगी, there are many other functions. यहाँ पे प्रॉफिट पे आते हैं, ऑफ कोर्स आप अगर इतने की सेल कर रहे हैं तो ये आपका प्रॉफिट है। एक में आपको लॉस भी हुआ है, अगर आप देखें माइनस थ्री एटी थ्री का अगर आप चेक करें तो इसकी वजह से प्रॉफिट आपका कम हो गया। अब अगर आप गौर करें ये एक क्वांटिटी अगर मैं इसको यहाँ से डिलीट करूँ, हमारा प्रॉफिट फ़ौरन चार सौ सत्रह डॉलर का हो गया। यानी कि एक क्वांटिटी, वो डायलॉग याद है, डैश एक मच्छर, समझ रहे हैं? तो एक क्वांटिटी बेसिकली सारे के सारे डेटा की मत मार रही है। And these kind of things are called called outliers या एक्सट्रीम वैल्यूज और एक्सट्रीम वैल्यूज, ठीक है। और इस तरह की काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे डेटा में एग्जिस्ट करती हैं, and we have to know कि उन्हें कैसे हमने पकड़ना है और कैसे डील करना है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है जी बात? तो ये इस तरीके से आप किसी भी एक डेटा के अंदर काम कर सकते हैं। ये तो था टेबल के साथ काम करने का तरीका जो मैंने टेबल डिज़ाइन के अंदर आपको स्टार्ट में ही बता दिया था। आप यहाँ से रिमूव डुप्लीकेट भी कर सकते हैं, रेंज भी बना सकते हैं, समराइज विद पिवट टेबल भी कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ तो आप देख सकते हैं कि हम किसी भी टेबल को एग्जिस्टिंग वर्कशीट के अंदर एक पिवट टेबल के अंदर भी लेके जा सकते हैं, but I am not going to do that क्योंकि हमने ऑलरेडी कर लिया हुआ है। अब अगला काम मैं क्या करूँगा, मैं कंट्रोल जी करके वापस जाता हूँ, जस्ट टू टेल यू कि हमारे पास और तरीके भी हैं इसी एक चीज़ को हैंडल करने के। तो मैं वापस उसी कंडीशन में जाता हूँ जब हमने टेबल बनाया था। अब मैं जाता हूँ डेटा पे और डेटा एनालिसिस पे। <clears throat> जैसे मैं डेटा एनालिसिस पे गया हूँ तो आपने देखा कि हमारे पास यहाँ पे इसने कुछ ऐसी टर्मिनोलॉजीज दे दी जो हमें पता ही नहीं है। अनोवा क्या होता है, कोरिलेशन क्या है, कोवेरियंस क्या है, डिस्क्रिप्टिव स्टेटिस्टिक्स क्या है, एक्सपोनेंशियल स्मूथिंग क्या है, एफ टेस्ट क्या है, हिस्टोग्राम क्या है, फ्यूरियर ट्रांसफॉर्मेशन क्या है या एनालिसिस क्या है, and there are many other statistical terms जो हमें नहीं पता। इसकी मतलब ये है कि अगर आप डेटा एनालिस्ट बनना चाहते हैं और अगर आपने ठान लिए डेटा एनालिस्ट बनने की, then you must learn statistics.
You must learn statistics. और ये मैं नहीं कह रहा, ये टूल बता रहे हैं जो एक्सेल के आपके सामने मैंने रखा है, data analysis ToolPak, it gives you some kind of idea. अब मैं डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स पे क्लिक करता हूँ। ये पहली स्टैटिस्टिक्स की टाइप है जो आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं और साथ साथ एक्सेल में इसको लगा के भी देखेंगे। मैं ओके पे क्लिक करता हूँ and now you can see कि जैसे मैंने उस पर क्लिक किया वो मुझे कहता है कि किसकी डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स चाहिए और कितनी रेंज की चाहिए। ठीक है, आप यहाँ पे अपनी रेंज को ऐड कर सकते हैं, कोई भी आप ग्रुप बाय कॉलम भी कर सकते हैं, इनपुट रेंज भी दे सकते हैं, and you can do some other things as well. मैं यहाँ से यहाँ तक इसकी रेंज देता हूँ, कॉलम देता हूँ, लेबल फर्स्ट रो, मैं बल्कि पूरे का पूरा डेटा सेलेक्ट कर लेता हूँ, something like this. Label in the first row कह देता हूँ। आउटपुट रेंज हमने कहाँ पे इस चीज़ की आउटपुट लेके आनी है, मैं उसे कहता हूँ कि आउटपुट जो है वो मुझे न्यू वर्कशीट में दे दो। ठीक है, न्यू वर्कशीट में दे दो और उसका आप नाम कोई भी रख सकते हैं, सिर्फ बल्कि मैं इसको खाली रखता हूँ। इसमें समरी स्टैटिस्टिक्स भी चाहिए, confidence interval, kth largest value and everything. I am I am clicking everything just for the basic stuff. यहाँ पे मैं ओके करता हूँ, वो कहता है कि जी इसमें नॉन न्यूमेरिक डेटा भी आ रहा है, तो हमने क्या करना है, सिर्फ न्यूमेरिक डेटा को यहाँ पे सिलेक्ट करना है। ठीक है, मैं वापस जाता हूँ, इसमें इसमें से सिर्फ और सिर्फ न्यूमेरिक डेटा को सिलेक्ट करता हूँ। ये वाला हमारा न्यूमेरिक डेटा आ गया, बल्कि यहाँ से यहाँ तक न्यूमेरिक डेटा जो हमारे पास आया मैंने उसे सिलेक्ट किया, ओके किया, and here you have a summary statistics table जो एक क्लिक में आपके पास आ गया। ठीक है, बिल्कुल जनाब, मल्टीवेरिएट को मल्टी डायमेंशनल डेटा बोल सकते हैं। यही अर्ज मैंने पहले की है, हाई डायमेंशनल डेटा या मल्टी डायमेंशन डेटा मल्टीवेरिएट वाला ही होता है। हर वेरिएबल को एक डायमेंशन बोला जाता है और उसे मल्टी डायमेंशन बोल सकते हैं। That was a question. By the way, ये हमने चार कॉलम्स की डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स निकाली है। डिस्क्रिप्टिव क्या है, पहले हम उस पर बात कर लेते हैं। डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स का मतलब है कि जो डेटा आपके पास, बड़ी गौर से सुनिएगा, जो न्यूमेरिक डेटा फॉर एग्जांपल आपके पास मौजूद है विच इज दिस वन, जिसका हम mean, average, total, sum, count वगैरह देख रहे थे, वो बेसिकली हर कॉलम यानी कि univariate analysis of each column जो हम डेटा के बारे में बताते हैं कि इस डेटा में एवरेज क्या है, टोटल क्या है, सम क्या है, स्टैंडर्ड डेविएशन क्या है, and there are many other things, उसको बोला जाता है डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स। हमने वही किया है सिर्फ एक क्लिक के अंदर। And this here we go, we have sales की descriptive statistics which is in these two columns. अगर मैं इनको हाईलाइट कर दूं समथिंग लाइक दिस, ये है सेल्स की, ये है क्वांटिटी की इन डिफरेंट कलर, डिस्काउंट की in different colour, and then you have a profit descriptive statistics in really different colour. तो अगर ये चारों कलर आप देखें, हर टेबल की डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स आपके पास यहाँ पे मौजूद हैं। क्या मौजूद है? Descriptive statistics. स्टैटिस्टिक्स क्या है इसके बारे में हम बड़ी डिटेल में गुफ्तगू करेंगे और हमारी पूरी एक वर्कशॉप होगी डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स, इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स और बाकी स्टैटिस्टिक्स के लेक्चर्स की। But for now you should keep in mind, किसी भी डेटा के बारे में कोई फाइनल आंसर देना कि इस डेटा में क्या है। जैसे हम कहते हैं कि ऑन एन एवरेज इस डेटा का मीन ये है, क्वांटिटी का मीन ये है, डिस्काउंट का मीन ये है, प्रॉफिट का ये है, ठीक है। क्योंकि हम चार कॉलम्स को देख रहे हैं एट अ टाइम, तो ये मल्टीवेरिएट स्टैटिस्टिक्स है। लेकिन, लेकिन देयर इज अ थिंग, हम चारों का अगर लिंक बना रहे हैं तब मल्टीवेरिएट है, वरना ये यूनिवेरिएट है। तो मैं क्या करता हूँ, इन तीनों को करता हूँ यहाँ से रिमूव। अब हम कर रहे हैं यूनिवेरिएट स्टैटिस्टिक्स, एक ही कॉलम की univariate statistics, and this is important to know कि आप एक ही कॉलम के अंदर चीज़ों को देख रहे हैं, ठीक है। और वो कॉलम का नाम क्या है? सेल्स। ये सेल्स का कॉलम है, इसी को हम देख रहे हैं। मीन में जाके मीन आएगा, स्टैंडर्ड एरर आएगी हमारे पास। What is that I will explain you in upcoming lectures. Median क्या है वो आएगा, मॉड क्या है वो आएगा, स्टैंडर्ड डेविएशन क्या है, सैंपल का वेरिएंस क्या है, कोर्टोसिस क्या है, स्क्यूनेस क्या है, रेंज क्या है, मिनिमम एंड मैक्सिमम क्या है। ये आपने चीज़ें पढ़ी हैं, ये भी आपने पढ़ा है, ये दोनों भी आपने पढ़ी हैं मेरे से अभी तक। मैं इनको हाईलाइट कर लेता हूँ। आपके पास सम का भी पता है, आपको काउंट का भी पता है, लार्जेस्ट एंड स्मॉलेस्ट का भी पता है, ये चीज़ें आपको पता है, ठीक है। बाकी चीज़ें हमने स्टैटिस्टिक्स में सीखनी है। So descriptive statistics is something that tells you about that specific column in a univariate analysis. अगर एक स्पेसिफिक कॉलम की बात की जाए यूनिवेरिएट में डिस्क्रिप्टिव हो जाएगी। अगर बाइवेरिएट एनालिसिस में बात करें तो दोनों कॉलम्स का लिंक बना के या अदर देन द लिंक जब हम उनकी स्टैटिस्टिक्स देखते हैं उन्हें बोला जाता है डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स। अगेन मल्टीवेरिएट के देखेंगे तो मल्टीवेरिएट एनालिसिस के अंदर उसकी डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स है। And this is the first ever step of data analysis. आप डेटा एनालिसिस के पहले स्टेप में डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स लगाते हैं। क्या करते हैं? डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स लगाते हैं। अगेन डेटा एनालिसिस जब भी आप करते हैं स्टार्ट में, ऑब्वियसली जितने मैंने स्टेप आपको बताए हैं कलेक्शन का, एरर रिमूवल का, बाकी चीज़ों का, उसके बाद जब आपका डेटा आ जाता है आप डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स लगा के देखते हैं कि डेटा में खामियां क्या हैं, डेटा में कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो इंप्रूव होने वाली हैं, एंड डेटा हमारा कैसा दिखता है।
यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। There are many things related to the statistics. और जो लोग ये अब क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि कितनी स्टैटिस्टिक्स ज़रूरी है, मैं अगेन रेफर करूंगा अपनी बुक की तरफ। वो सिर्फ एक दफ़ा बुक पढ़ लें। अभी मैं दोबारा से आपको उसका लिंक दिखा देता हूँ। अगर आप वो मेरी स्टैटिस्टिक्स की बुक एक दफ़ा पढ़ लेंगे, बिलीव मी, बहुत ही आसान अल्फाज के अंदर लिखी हुई है। और कैसे आपने जाना है उस बुक पे, सिंपली आपने codanics डॉट कॉम पे जाना है। जाने के बाद होम पे जाएं, होम पेज पे जाने के बाद ये बुक्स पे जाएं। बुक्स के अंदर यहाँ पे एबीसी ऑफ स्टैटिस्टिक्स की बुक है और इस बुक के अंदर जितनी स्टैटिस्टिक्स मैंने बताई है, that is more than enough to learn any data analysis thing, more than enough. और ये बेसिक से एडवांस लेवल की नहीं है, बल्कि बेसिक से इंटरमीडिएट लेवल की है। सो एडवांस लेवल की स्टैटिस्टिक्स मैंने नहीं पढ़ाई इसमें, सिर्फ बेसिक लेवल की। And I am gonna teach you each and every concept of this book इंशाल्लाह इन अपकमिंग लेक्चर्स, और वह लेक्चर्स इंशाल्लाह आपके सामने अपलोड हो जाएंगे, जहाँ पे डिस्क्रिप्टिव क्या होती है, इन्फ्रेंशियल क्या होती है, स्टैटिस्टिक्स कैसे होती है, टी टेस्ट क्या होता है, अनोवा क्या होता है, फलां टेस्ट क्या होता है, फलां टेस्ट क्या होता है, उनकी बेस पे आप स्टैटिस्टिक्स को देखेंगे। जो लोग स्टैटिस्टिक्स को सीख जाते हैं, they are much better data analysts as those people जिनको स्टैटिस्टिक्स नहीं आती। तो चॉइस इज योर्स। अगर नहीं सीखेंगे तो वही बात है ना कि आपको कुछ नहीं आता, सीख लेंगे तो क्या ही बात है। एंड बिलीव मी, अगर आप स्टैटिस्टिक्स अच्छे से सीख जाते हैं, you can earn a lot of money just providing the data analysis services. और आपके अपने गिरदोनवा में यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट्स को एनालिसिस करने ही नहीं आता। स्टैटिस्टिकल एनालिसिस की बात कर रहा हूँ। आपने वो फिक्रा सुना होगा ना, यार थीसिस की स्टैट लगा दो, तो आप कहेंगे लाएं भाई लगा देता हूँ, and these are my charges. क्या हाल है? सो जस्ट इमेजिन कि अगर दस स्टूडेंट्स पे आपसे स्टैटिस्टिक्स लगवाते हैं after learning the statistical tool and data visualization जो मैं आपको सिखा रहा हूँ, you can actually earn at least starting from ten to twenty thousand. आप एक लाख डेढ़ लाख भी ले सकते हैं अगर स्टैटिस्टिकल एनालिसिस थोड़ा सा एडवांस लेवल का है। So believe me, you can earn a lot of money. Of course आपने सिर्फ लगा के नहीं देनी स्टैट, उन्हें सिखाएं भी ताकि एथिक्स के अगेंस्ट ना जाएं हम, यानी कि किसी का काम हम ना करें बल्कि उन्हें सिखाएं भी साथ, सर्विसेज दें अपनी लेकिन सिखाएं भी। This is how you can earn a lot of money. And अगर मेरे से आप पूछेंगे कि डेटा एनालिसिस सीख के हम कैसे पैसे कमा सकते हैं, तो मैंने पहले भी बोला हर वीडियो के अंदर एक आधी टिप मैं ज़रूर देता हूँ पैसे कमाने की। एंड बिलीव मी, आप सिर्फ पूछना स्टार्ट कर दें अपने इर्द गिर्द एम फिल के स्टूडेंट से, पी एच डी के स्टूडेंट से या बैचलर के थीसिस वाले लोगों से कि स्टैट लगा लिया थीसिस पे, आपको जवाब मिलेगा, कोई मिल ही नहीं रहा सिखाने वाला, या कोई बताने वाला नहीं मिल रहा, या मुझे पता नहीं है कैसे लगानी है, सीखने वाला नहीं है कोई, सॉरी सिखाने वाला नहीं है, can you help me. तो वहाँ से गेम चलनी है कि आप उन्हें बता सकते हैं कि मुझे आती है, I can help you with that, लेकिन उसके चार्जेस लगेंगे। दोस्त हैं तो डिस्काउंट दे दें, लेकिन फ्री में काम ना करें, फ्री के काम की वैल्यू नहीं होती। वही काम दस से पंद्रह या बीस हज़ार में करेंगे ना, that person will say यार ये वाला काम सही हुआ है मेरा। फ्री में करेंगे ना, ऐ बस ला देती है स्टैट, पता नहीं सही है कि नहीं। So these kind of things happen.
ट्रू टू द पॉइंट लगाएं और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला कामयाबी देगा। This is how you can learn. और जिन लोगों की बी एस स्टेटिस्टिक्स है ना, वो एक दफ़ा बुक पढ़ के देखें, बिलीव मी आपके काफ़ी कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे। राइट जी, ओके। यहाँ पे अपने lecture का इख्तिताम करते हैं हम, क्योंकि आज अल्हम्दुलिल्लाह हमने ऑलरेडी पूरा एक घंटा जो है इस पे गुफ्तगू की है और आज का lecture होपफुली आपको काफ़ी ज़्यादा इनपुट दे गया। यही सारी चीज़ें पाइथन में हमने करनी है, कॉन्सेप्ट मैंने समझा दिया, फिर सिर्फ कोडिंग सिखानी है। सो आपका पाइथन वाला काम भी आधा हुआ पड़ा है, टैबल्यू वाला भी हुआ पड़ा है, पावर बीआई वाला भी, सिर्फ इंप्लीमेंट करनी है ये चीज़ें वहाँ पे। ठीक हो गया जी।